बच्चों, आज हम देखेंगे class three subject grammar, lesson number three gender. Gender, the form of noun which tell us the gender of a person, place और थिंग। मतलब संज्ञा शब्दों के जिस रूप से यह पता चलता है कि वह पुरुष है, स्त्री है, बेजान है अथवा अन्य कुछ लिंग या Gender कहलाता है। मतलब बच्चों, जिस सबसे हमें ये पता चलता है कि वो लड़का है कि लड़की है, मतलब स्त्री है, पुरुष है कि कोई बेजान वस्तु है, तो उसे हम Gender कहते हैं। Gender चार प्रकार के हैं। कितने प्रकार के हैं? चार। पहला कौन सा है? मैस्कुलाइन Gender, मतलब पुल्लिंग, मतलब पुरुष, पुरुषलिंग। जिस शब्द से पुरुष जाति का बोध होता है, जैसे मैन, बॉय, किंग, राम, ही आदि। मतलब जिस शब्द से हमें पता चलता है कि वह लड़का है या आदमी है, मतलब पुरुष जाति का है, वो मैस्कुलाइन Gender मतलब पुल्लिंग में आते हैं। उसके बाद है दूसरा फेमिनाइन, फेमिनाइन Gender मतलब स्त्रीलिंग। जिस शब्द से स्त्री जाति का बोध होता है, जैसे mother, sister, Kamla, girl, she आदि। मतलब जिससे हमें ये पता चलता है कि जिस व्यक्ति को हम, जिस व्यक्ति से हम बात कर रहे हैं या जो व्यक्ति है वो स्त्रीलिंग, स्त्री है, उसे हम स्त्रीलिंग कहते हैं, मतलब फेमिनाइन Gender. बच्चों, उसके बाद है तीसरा कॉमन Gender. कॉमन Gender मतलब उभयलिंग, मतलब जिस शब्द से पुरुष तथा स्त्री दोनों ही प्रकार की जाति का बोध होता है, जैसे child, baby, parent, thief, enemy, you, I, we, they आदि। मतलब बच्चों, जैसे चाइल्ड, चाइल्ड हम गर्ल चाइल्ड को भी, गर्ल को भी चाइल्ड बोलते हैं और बॉय को भी चाइल्ड। बेबी मतलब छोटे बच्चे, छोटे बच्चे गर्ल भी बॉय भी, पेरेंट मम्मी और पापा, मतलब जिसमें स्त्री और पुरुष दोनों का ही समावेश होता है, उसे हम कॉमन Gender कहते हैं। उसके बाद है न्यूटर Gender.
फोर्थ नंबर है हमारा न्यूटर Gender मतलब नपुंसक लिंग। जिस शब्द से बेजान वस्तु का बोध होता है उसे न न्यूटर Gender कहते हैं। जिसे जिस जैसे कोई वस्तु है वो बेजान वस्तु है, उसे हम न्यूटर Gender कहेंगे। जैसे book, pen, room, tree, it आदि, ये सब क्या है? Neuter gender. अब कुछ याद रखने के लिए हम लोग के पास कुछ कुछ बातें हैं। जैसे first number A, collective nouns. Collective nouns को न्यूटर Gender माना जाता है, भले ही वह समूह सजीव वस्तुओं का ही हो। मतलब कलेक्टिव नाउन्स मतलब जहाँ पे कुछ वस्तुएं या कुछ कलेक्ट हो, इकट्ठा हो, उसे हम न्यूटर Gender मतलब बेजान मतलब नपुंसक लिंग में उसका समावेश होगा। बी है सुंदरता, सभ्यता और शान बताने वाली वस्तुओं का फेमिनाइन फेमिनिन Gender होता है। मतलब जिससे हमें ये पता चलता है सभ्यता का, सुंदरता का या शान का, वो फेमिनिन Gender मतलब स्त्रीलिंग होता है। जैसे द मून, होप, जस्टिस मतलब न्याय आदि। तीसरा है सी नंबर, पानी का जहाज और देश सदा फेमिनाइन Gender होते हैं और उनके लिए she pronoun का प्रयोग करते हैं। मतलब पानी का जहाज और अपने देश या किसी देश का नाम उसे हम फेमिनाइन Gender में लिखते हैं।